हाय गाइस, मैं हूं रेखा चौधरी और स्वागत है आप सभी का CUET by Studentkhabri के नए वीडियो में। तो यार आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं dr harisingh gour university के बारे में। जी हाँ, भारत की 18वीं सबसे पुरानी और सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी, जो एमपी की सबसे पुरानी यूनिवर्सिटी है। चलिए सबसे पहले बात कर लेते हैं इसकी हाईलाइट्स के बारे में। तो हाईलाइट्स की अगर हम बात करें तो यहाँ पर जो यूनिवर्सिटी का एस्टैब्लिशमेंट ईयर है वो 1946 है। उसके बाद सेंट्रल यूनिवर्सिटी है, Sagar एमपी में लोकेटेड है। इसको 1983 से पहले यूनिवर्सिटी ऑफ सौगार भी कहते थे। जी हाँ, यूनिवर्सिटी ऑफ सौगार इसका पूरा नाम था। उसके बाद चेंज किया गया और फिर इसे dr harisingh gour university का नाम दे दिया गया। यहाँ पर कैंपस एरिया की बात करें तो 850 हेक्टेयर्स में ये फैला हुआ है। ये इनकी ऑफिशियल वेबसाइट है। उसके बाद यहाँ पर जो है आप देख सकते हैं ओल्डेस्ट यूनिवर्सिटी ऑफ एमपी है। आगे हम बात करते हैं एडमिशंस 2023-2024 की। तो यहाँ पर देखिए CUET के अंडर से आप एडमिशन यहाँ पर ले सकते हैं, यानी जिन भी स्टूडेंट्स ने CUET का एग्जाम दिया है वो स्टूडेंट यहाँ पर एडमिशन लेने के लिए बिल्कुल एलिजिबल है। उसके बाद जो डेट है, कब से कब तक आप एडमिशन ले सकते हैं, कब से कब तक आप रजिस्ट्रेशन जो फॉर्म है वो फिल कर सकते हैं, उसकी डेट बताई गई है आज, यानी 20 जुलाई 2023 सुबह 10:30 बजे ये रजिस्ट्रेशन प्रोसेस शुरू हो गए थे। 27 जुलाई 2023 इसकी लास्ट डेट है, रात ग्यारह बजकर उनसठ मिनट तक आप रजिस्ट्रेशन प्रोसेस को फिल कर सकते हैं। रजिस्टर जो है इनका ऑफिशियल वेबसाइट यहाँ पर दिया गया है। उसके बाद हम बात करते हैं आगे यूनिवर्सिटी के फैसिलिटीज़ की। जी हाँ, फैसिलिटीज़ की बात करें तो यहाँ पर हॉस्टल, हेल्थ सेंटर, थोड़ा हम आगे आ गए हैं। फैसिलिटीज़ की अगर हम बात करें तो यहाँ पर हॉस्टल्स हैं, हेल्थ सेंटर है, मेंटल हेल्थ सेंटर, उसके बाद यहाँ पर सेंट्रल लाइब्रेरी है जहाँ पर एंशिएंट बुक से लेकर लेटेस्ट बुक्स तक सारी किताबें हर फील्ड से रिलेटेड रखी हुई हैं। उसके बाद यहाँ पर एक कोचिंग, रेमेडियल कोचिंग सेंटर है। उसके बाद स्पोर्ट्स फैसिलिटीज हो गई हैं, bank, post office, ICT facilities, महिला क्लब है, ऑडिटोरियम है, एनएसएसएस और कॉमन रूम्स भी यहाँ पर अवेलेबल हैं, आपको देखने को मिल जाते हैं। आगे हम बात करते हैं लाइब्रेरी और सेंटर्स की। तो यार लाइब्रेरी और सेंटर्स में यहाँ पर जो है यूनिवर्सिटी वर्क्स डिपार्टमेंट है, उसके बाद university information and communication department है, टेक्नोलॉजी सेंटर है, यूनिवर्सिटी प्रेस है, यूनिवर्सिटी लाइब्रेरी है, हेल्थ सेंटर है और कंप्यूटर सेंटर है। तो यहाँ पर लाइब्रेरी और सेंटर्स की हमने बात की। आगे हम चलते हैं तो आगे यहाँ पर है कोर्सेज और फीस जो है वो अंडर CUET की अगर हम बात करते हैं तो सबसे पहले हमारे पास बीए कोर्स। जी हाँ, जो भी स्टूडेंट बीए कोर्स में एडमिशन लेना चाहता है इस यूनिवर्सिटी में, डॉक्टर हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय में, तो यहाँ पर बीए कोर्स के लिए जो डोमेन है वो है वन लैंग्वेज, कोई भी हिंदी इंग्लिश हो सकती है, general test from section third. और उसके बाद जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है उसकी बात कही गई है कि ट्वेल्थ में आपके 45% मार्क्स होने चाहिए और 5% का रिलैक्सेशन भी मिला है जनरल कैटेगरी को, और दूसरी जो कैटेगरीज हैं उनके लिए भी थोड़ा रिलैक्सेशन यहाँ पर दिया गया है। फीस की अगर हम बात करें तो छब्बीस सौ रुपये जो है फर्स्ट सेमेस्टर की फीस है। उसके बाद यहाँ पर तेईस सौ पचास सेकेंड सेमेस्टर, थर्ड सेमेस्टर जो अगले सेमेस्टर्स हैं उनकी फीस जो है तेईस सौ पचास कर दी जाएगी। आगे हम यहाँ पर बात करें, अगला जो हमारे पास कोर्स है वो है बीकॉम। बीकॉम की अगर हम बात करें तो यहाँ पर जो डोमेन है वो अगेन CUET के लिए कोई भी एक language from section I A, जिसको इंटरमीडिएट ऑफ आर्ट्स भी कहते हैं। उसके बाद लैंग्वेज हिंदी या इंग्लिश में से कोई भी एक डोमेन सब्जेक्ट जो है आपका अकाउंटेंसी, बुक कीपिंग या बिजनेस स्टडीज में से एक आपका डोमेन सब्जेक्ट। और उसके बाद में यहाँ पर general test from section third again. Eligibility criteria की बात करें तो यहाँ भी यार ट्वेल्थ में 45% आपका होना नेसेसरी है, इंपॉर्टेंट है। 5% का रिलैक्सेशन दिया गया है जो यूआर कैटेगरी है और दूसरी कैटेगरीज हैं उनको। फीस की बात करें अगेन छब्बीस सौ रुपये फर्स्ट सेमेस्टर और उसके बाद हर सेमेस्टर की फीस जो है आपकी तेईस सौ पचास कर दी जाएगी। आगे अगला जो कोर्स है उसकी हम बात करें, बीए बीएड कोर्स की हम बात करते हैं तो यहाँ पर जो डोमेन है उसमें बताया गया कि अगेन वन लैंग्वेज जो यहाँ पे है रिक्वायरमेंट, हिंदी इंग्लिश कोई भी हो सकता है। उसके बाद डोमेन जो सब्जेक्ट है वो है teaching aptitude from section second. उसके बाद एक और जो नेसेसरी है वो है general test from section third. उसके बाद जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की अगर हम बात करें तो वो है अगेन ट्वेल्थ में 45% होना नेसेसरी है। यहाँ पर 5% का रिलैक्सेशन फिर से बीए बीएड में देखने को मिल जाता है। फीस जो है यार यहाँ की फर्स्ट सेमेस्टर की फीस है छियालीस सौ और जो कि सेकेंड सेमेस्टर से आपकी फीस हो जाती है फोर्टी थ्री हंड्रेड फिफ्टी। आगे अगले कोर्स की हम बात करें तो वो है बीबीए ऑनर्स। जी हाँ, बीबीए ऑनर्स की हम बात करें तो यहाँ पर डोमेन पर CUET एनी वन डोमेन हो सकता है आपका। लैंग्वेज जो है from section I A intermediate of arts. उसके बाद यहाँ पर जो सब्जेक्ट है वो होना चाहिए business studies from section second. Plus यहाँ पर आपका जो रिक्वायरमेंट है वो है general test from section third.
एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें तो यार ट्वेल्थ में 45% मार्क्स होना कंपलसरी है, 5% का रिलैक्सेशन दिया गया है यूआर कैटेगरीज और अदर कैटेगरीज को। फीस की बात करें तो थोड़ी ज्यादा फीस है, 11,000 फीस है सेमेस्टर 1 की, जो कि बाद में 10,850 हो जाती है हर सेमेस्टर के लिए। आगे हम बात करते हैं यहाँ पर जो है हमारा अगला जो कोर्स है वो है B A L L B honours. यहाँ के एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की अगर हम बात करें, सबसे पहले डोमेन की बात करें तो यार any one language from section I A, इतना तो समझ में आ ही गया होगा अभी तक। उसके बाद डोमेन सब्जेक्ट लीगल स्टडीज में होना चाहिए फ्रॉम सेक्शन सेकंड, जी हाँ। उसके बाद जनरल टेस्ट होना चाहिए सेक्शन थर्ड में। एलिजिबिलिटी की बात करें तो यहाँ पर ट्वेल्थ में 45% मार्क्स होना अनिवार्य है, जी हाँ, मैंडेटरी है, कंपलसरी है। 5% का relaxation again B L L B honours में दिया गया है। फीस की बात करें 9600 यहाँ की कोर्स फीस है सेमेस्टर 1 की, जो बाद में 9350 कर दी जाती है सेमेस्टर 2 के बाद से। उसके बाद अगला जो कोर्स है हमारा उसकी हम बात करें तो यहाँ पे है बीएससी बायोलॉजी। जी हाँ, बीएससी बायोलॉजी में अगेन हम फिर से बात करें यहाँ पर डोमेन की, तो यहाँ पर होना चाहिए आपके पास physics, chemistry, biology from section second. उसके बाद जो है यहाँ पर general test from again section third. Eligibility criteria की अगर हम बात करें तो यहाँ पर ट्वेल्थ में पीसीबी अगर आपके पास है तो 45% मार्क्स होना मैंडेटरी है। उसके बाद 5% का रिलैक्सेशन जो है इसमें दिया गया है। फीस की बात करें तो यहाँ पर 3300 सेमेस्टर 1 की फीस है, जो बाद में सेमेस्टर 2 के बाद से यहाँ पर 3100 कर दी जाती है। अगला कोर्स अगर हम बात करें बीएससी बीएड बायो, जी हाँ, यहाँ पर बीएससी बीएड बायो के अंदर जो डोमेन है फॉर CUET, तो यहाँ पर जो है आपका physics, chemistry, biology, teaching aptitude from section second. उसके बाद एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की अगर हम बात करें तो वो है ट्वेल्थ में विथ पीसीबी मिनिमम 45 मार्क्स यहाँ पर आपके होने चाहिए इन यूआर। जी हाँ, जनरल कैटेगरी की यहाँ पर बात हो रही है। अदर कैटेगरीज में यहाँ पर 5% का रिलैक्सेशन आपको देखने को मिल जाता है। फीस की अगर हम बात करें बावन सौ रुपये फॉर सेमेस्टर 1 और उसके बाद जो सेमेस्टर 2 है उसकी फीस हो जाती है 4950 रुपीज। आगे अगला जो कोर्स है हमारा वो देख लेते हैं। यहाँ पर जो अगला कोर्स है वो है बीएससी मैथ्स। बीएससी मैथ्स की बात करें तो आप देख रहे हैं PCM from section second, general test from section 3। Eligibility criteria में ट्वेल्थ में पीसीएम होना इंपॉर्टेंट है, मिनिमम 45% मार्क्स होना जरूरी है, 5% का रिलैक्सेशन है अदर कैटेगरीज के लिए। फीस की बात करें तैंतीस सौ रुपए फॉर सेमेस्टर 1, इकतीस सौ रुपए फ्रॉम सेमेस्टर 2।
अगला हम देख लेते हैं यहाँ पर जो है हमारे पास है बीएससी बीएड जिनके पास मैथ्स होता है, ठीक है। तो यहाँ पर डोमेन की अगर हम बात करें फॉर CUET तो यहाँ पर है PCM teaching aptitude from section second. Eligibility की बात करें अगेन ट्वेल्थ में 45% मार्क्स होना चाहिए इन पीसीएम, जी हाँ फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स आपके पास होना चाहिए। फीस की बात करें सेमेस्टर वन की फीस है 5200 और यहाँ पर सेमेस्टर टू से जो आपकी फीस रहती है वो रहती है 4950। नेक्स्ट हम बात करते हैं यहाँ पर बीसीए की, बैचलर्स ऑफ कंप्यूटर एप्लीकेशंस की अगर हम बात करते हैं यहाँ पर, तो यहाँ पर अगेन डोमेन पीसीएम हो सकता है या सीएस हो सकता है। उसके बाद यहाँ पर IP from section two general test होना चाहिए। एलिजिबिलिटी की बात करें ट्वेल्थ में पीसीएम होना चाहिए और 45% मार्क्स जो हैं आपके ट्वेल्थ में होना नेसेसरी है। फीस की बात करें 13,600 फीस है यहाँ पर सेमेस्टर वन की। सेमेस्टर टू की जो फीस है वो है 13,350। सेमेस्टर टू से जो यहाँ पर फीस रहेगी हर सेमेस्टर की वो रहेगी 13,350। बस फर्स्ट सेमेस्टर की फीस आपको 13,600 देनी पड़ेगी। अगला हम बात करते हैं बी फार्मा बायो या मैथ्स की, तो यहाँ पर जो डोमेन है वो है पीसीएम और PCB from section two, general test from section three. Eligibility की बात करें पीसीएम पीसीबी होना चाहिए ट्वेल्थ में, या तो पीसीएम हो या तो पीसीबी हो और 45% मार्क्स आपका होना जरूरी है। फीस की बात करें 16,100 सेमेस्टर वन की फीस है, 15,850 से जो है सेमेस्टर टू से 15,150 आपके फीस हो जाएगी। नेक्स्ट हम बात करते हैं यहाँ पर अगला जो है हमारे पास हैंग आउट्स। अब ऑब्वियसली यूनिवर्सिटी है तो आसपास की कौन सी जगह है जहां पर आप घूमने जा सकते हैं। सबसे पहले है ओरछा फोर्ट, भीमबेटका रॉक्स, उसके बाद है चंद्रा पार्क, ताजुल मस्जिद। तो ये ऐसी कुछ प्लेसेस हैं जहां पर आप रिलैक्स कर सकते हैं जो यूनिवर्सिटी के आसपास ही पड़ती हैं। अगला हम बात करें यहाँ पर स्कॉलरशिप्स की। जी हाँ, स्कॉलरशिप्स की अगर हम बात करें तो यहाँ पर यूनिवर्सिटी जो है काफ़ी सारी स्कॉलरशिप स्कीम्स निकालती हैं। तो सबसे पहले एमपी स्कॉलरशिप पोर्टल करके है 2.0, तो यहाँ पर जो है यूनिवर्सिटी स्कॉलरशिप प्रोवाइड करती है। उसके बाद एनएसपी जो है national scholarship doctor Harisingh Gour विश्वविद्यालय Sagar एमपी, यहाँ पर भी स्कॉलरशिप प्रोवाइड की जाती है, ये दूसरा पोर्टल है। उसके बाद नेशनल फेलोशिप्स करके भी है, उसके बाद पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप और एक नेशनल स्कॉलरशिप्स है। तो यहाँ पर ये जो है ओवरऑल यूनिवर्सिटी की स्कॉलरशिप स्कीम्स हैं जो अब तक बताई गई हैं।
आगे हम बात करते हैं नोटेबल एलुमनाई जो भी यहाँ सर यहाँ से पढ़कर गए हैं और अपने अपने फील्ड के दिग्गज बन गए हैं। सबसे पहले यहाँ पर बात करते हैं जो है सबसे पहले रजनीश, जो स्पिरिचुअल गुरु हैं, जिन्हें कहा जाता है ना ओशो, जी हाँ वही जो वो है वो एलुमनाई रहे हैं यहाँ के। उसके बाद गोविंद नामदेव जी हैं, थिएटर और बॉलीवुड एक्टर रहे हैं। आशुतोष राणा, ये सुंदर सी पिक्चर आप देख सकते हैं, बॉलीवुड एक्टर रहे हैं। और मुकेश तिवारी जी बॉलीवुड एक्टर हैं। Again Dinesh Paliwal INC, Indian National Congress के लीडर रहे हैं। के एस सुदर्शन की बात करें, फॉर्मर आरएसएस के चीफ रहे हैं, राष्ट्रीय स्वयं सेवा संघ के अध्यक्ष। आगे हम बात करते हैं यहाँ पर प्लेसमेंट्स की। प्लेसमेंट अपॉर्चुनिटीज काफी ज्यादा अच्छी नहीं है यहाँ पे, लेकिन फिर भी हम बात कर लेते हैं कि यहाँ पर जो टॉप रिक्रूटर्स हैं वो कौन-कौन से हैं। आप देख सकते हैं आईसीआईसीआई बैंक है, टेक महिंद्रा है, टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज जो है यहाँ पर रिक्रूटर्स में से एक है, इन्फोसिस है, विप्रो है, अमेजॉन भी इनके टॉप रिक्रूटर्स में से एक है। आगे जो हाईएस्ट पैकेज जो है वो है सिक्स एल पी ए। उसके बाद जो एवरेज पैकेज है वो अराउंड ढाई लाख पर एनम रहता है। और यहाँ पर स्टूडेंट्स जो प्लेस्ड हुए हैं 2020 में वो थे 94 और 2019 में जो थे 186 स्टूडेंट्स का यहाँ से प्लेसमेंट हुआ है। आगे हम बात करें यहाँ पर पॉजिटिव रिव्यूज की हम बात कर लेते हैं, तो यहाँ पर ऑब्वियसली जैसा बताया गया है कि गुड फैकल्टी है, ठीक है, जैसे कि नॉलेजेबल हैं, काफ़ी एक्सपीरियंस्ड हैं। स्टूडेंट्स के मुताबिक यहाँ की फैकल्टी जो है काफ़ी एक्सपीरियंस्ड है, नॉलेजेबल है, लार्ज कैंपस है, तो ये आपको एक स्पेस मिल जाता है to study and to relax, affordable है, ठीक है। आगे हम बात कर लेते हैं नेक्स्ट। अब पॉजिटिव रिव्यूज की बात की है तो थोड़ा नेगेटिव रिव्यूज को भी जान लेते हैं। तो सबसे पहले जो यहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर की यहाँ पर बात की गई है कि थोड़ा सा ओल्ड इंफ्रास्ट्रक्चर है, तो जो कंडीशंस है थोड़ी सी क्लासरूम्स की या लाइब्रेरी की या हॉस्टल्स की तो थोड़ी अच्छी नहीं है। आगे बात करें लैक ऑफ प्लेसमेंट अपॉर्चुनिटी, जैसा मैंने पहले बात की, यहाँ पर जो स्टूडेंट्स हैं उन्होंने ये कहा है कि इनफ प्लेसमेंट अपॉर्चुनिटीज यहाँ पर प्रोवाइड नहीं की गई है डॉक्टर हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय में। तो ये स्टूडेंट्स का ओवरऑल कंसर्न रहता है कि वो ऑब्वियसली ग्रेजुएशन के बाद एक अच्छी जॉब की तलाश करें, तो ये जो लैक ऑफ प्लेसमेंट अपॉर्चुनिटीज है यहाँ पर। आगे कंपटीशन की बात करें, यूनिवर्सिटी बहुत कॉम्पिटिटिव है। This can be a challenge for some students, specially जो कि पढ़ाई नहीं करते हैं या स्टडिंग हार्ड। अगला हम बात कर लेते हैं, ओके, तो यहाँ पर जो हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय, तो यहाँ पर ये था आपका हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय। अगर इससे रिलेटेड और कोई इंफॉर्मेशन आपको चाहिए इस यूनिवर्सिटी से रिलेटेड, कमेंट सेक्शन में हमें जरूर बताइए। And for more such information subscribe CUET by Student Khabri.
I hope you like this video.
For more such videos, keep watching our channel.
And do not forget to like, share and subscribe.